नमस्कार, आप देख रहे हैं next9 bhojpuri, मैं हूं आपके साथ नदीम अहमद। दिल्ली का दंगल जारी है और लगातार दिल्ली के दंगल में शाहीन बाग को शामिल कर लिया गया है। शाहीन बाग और जामिया के इलाके में गोली कांड के बाद से आम आदमी पार्टी पर भारतीय जनता पार्टी आरोप लगा रही है और भारतीय जनता पार्टी आम आदमी पार्टी पर आरोप लगा रही है। इन दोनों के बीच, इस तालमेल के बीच आखिर इन गोली कांडों में ये जो देश के नौजवान शामिल हैं, जो एक जामिया में हुआ और दूसरा शाहीन बाग में हुआ, कपिल गुज्जर नाम का ये शख्स आखिर किस राजनीतिक पार्टी से है, इस पर दिल्ली में एक नया बखेड़ा खड़ा हो गया है। दिल्ली की राजनीति में अब ये सवाल उठने लगा है कि जो शाहीन बाग में गोली चलाया था जो लड़का, वो आम आदमी पार्टी से जुड़ा हुआ है, जिसके बाद से नई दिल्ली सीट से सांसद मीनाक्षी लेखी ने जोरदार हमला बोला है और उन्होंने एक चुनावी रैली में कहा था कि ये सारी साजिश आम आदमी पार्टी ही करवा रही है। इसके साथ ही मनोज तिवारी से भी जब पत्रकारों ने पूछा कि ये जो कपिल गुज्जर ने शाहीन बाग में गोली चलाई है ये किस पार्टी का है, तो उन्होंने भी कहा कि ये सारी राजनीति आम आदमी पार्टी की है और ये आम आदमी पार्टी ही इस तरीके का हथकंडा अपना रही है। लोगों को अब तक चुनावी मुद्दे से बहका चुके केजरीवाल इस तरीके का काम करके वोटों को की ध्रुवीकरण के लिए ये सारा खेल खेल रहे हैं। ये सारी बातें केजरी केजरीवाल के खिलाफ कह रहे हैं मनोज तिवारी। उधर मीनाक्षी लेखी भी अपना मोर्चा संभाल चुकी हैं, लेकिन तब दिलचस्प हो जाता है जब कपिल गुज्जर के परिवार वाले खुद वीडियो संदेश जारी करते हैं और वीडियो संदेश जारी करके कहते हैं कि उनका लड़का किसी पार्टी से जुड़ा हुआ नहीं है और ना ही वो फिलहाल किसी पार्टी से जुड़े हैं। उन्होंने कहा है कि वो 2012 तक मायावती की पार्टी बसपा से जुड़े थे, लेकिन अभी वो किसी पार्टी से जुड़े नहीं हैं और उनका बेटा किसी राजनीतिक पार्टी से जुड़ा हुआ नहीं है। तो क्या कुछ हो रहा है दिल्ली की राजनीति में, इन सब मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन पहले उनके पिताजी कपिल गुज्जर के पिताजी और उनके भाई को सुन लीजिए, वो लोग क्या कह रहे हैं, उसके बाद से आप अंदाजा लगाइए कि कौन झूठ बोल रहा है। दिल्ली की राजनीति में केजरीवाल झूठ बोल रहे हैं या मनोज तिवारी या मीनाक्षी लेखी, कौन झूठ बोल रहा है इस पूरे मसले पर, यह तब साफ हो जाएगा जब आप कपिल गुज्जर के पिताजी का बयान सुनेंगे। तो चलिए वो बयान सुनते हैं।
कुछ खबर चल रही है मीडिया में कि हमने हमारे भाई ने आम आदमी पार्टी ज्वाइन करी थी या आम आदमी पार्टी में था, उसके फोटो चल रहे, वो टोपी पहनते हुए, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये 2019 के लोकसभा के इलेक्शन थे, तो गांव में सब प्रत्याशी आते हैं, सब आए हुए थे और उन्होंने हमें तो कांग्रेस वाले भी आते हैं, बीजेपी वाले भी आते हैं, आम आदमी पार्टी के भी निर्दलीय भी आते हैं, जो भी कोई चुनाव लड़ता है वो सब आते हैं। और वो उन्होंने हमें ये टोपी ऐसे पहरा दी थी सम्मान के तौर पे। हमें तो हम हमारा आम आदमी पार्टी से कोई लेना देना नहीं है, ना हम आम आदमी पार्टी में किसी पद पे हैं, ना हमारा आम आदमी पार्टी से किसी भी तरह का कोई लिंक है। ये हमें खामा खा बदनाम किया जा रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। आम आदमी पार्टी से ना कपिल का कोई लिंक है, ना हमारे पिताजी का कोई लिंक है। हमारे पूरे परिवार में ही कोई भी आदमी कोई भी आदमी आम आदमी पार्टी के ना साथ है, ना साथ था, ना साथ रहेगा कभी। और ये हमारे पिताजी बताएंगे आपको कि आम आदमी पार्टी की वो टोपी वाली क्या बात है।
मैंने वैसे ही प्रचार हो रहा था, प्रचार होने पे वैसे ही उन्होंने जबरदस्ती आकर के टोपी उड़ा दी, भाई ये पार्टी में वो कर लो, ये कर लो, हमारा कोई मैटर नहीं है, पार्टी आम आदमी पार्टी से कोई हमारा कोई किसी से ताल्लुक नहीं है, ना कोई हमारा मैटर है, ना हम आम आदमी आदमी में ज्वाइन करी। और हम तो कभी ना राजनीति में आए थे, तो 2012 तक हम बीएसपी में रहे थे और बीएसपी से होने के बाद मेरी तबीयत खराब रहने लगी, मैंने राजनीति से बिल्कुल एकदम छोड़ दिया, राजनीति करनी बंद कर दी, तब से मैं नहीं गया। तो जैसे चुनाव लोकसभा का हो रहा था तो उस टाइम पे ये ऐसे लोग आ रहे थे, तो वहां जाकर के लोग, गांव के लोग थे, ऐसी मजाक में उन्होंने जाकर के ये करवा दिया। उस समय मेरा कोई मैं नहीं, अभी मेरे पास चुनाव चल रहा है, यहाँ बीजेपी वाले भी आए थे, मैं तो उनको भी प्रत्याशी ढिल्लो सिंह को भी मैंने माला पहनाई है, उसको भी कोई ऐसी बात नहीं है। मैं तो हर आदमी को करता हूँ, अगर मैं राजनीति में मेरा कोई मतलब नहीं है इस टाइम।
तो अब आप अंदाजा लगा सकते हैं, आप दर्शक हैं और आप इस हिंदुस्तान की सबसे बड़ी ताकत हैं। लोकतंत्र में आम जनता ही सबसे बड़ी ताकत होती है। तो आप बयान सुनिए, उसके बाद से अंदाजा लगाइए कि शाहीन बाग पर कौन राजनीति कर रहा है। शाहीन बाग के, के इस आ, फायर करने वाले, इस फायरिंग लड़के को केजरीवाल की पार्टी का हिस्सा बता करके एक तरफ जहां मनोज तिवारी, मीनाक्षी लेखी समेत भाजपा के सभी धुरंधर वोटों की ध्रुवीकरण में लगे हुए हैं, और उसके बाद से जब उसके पिताजी का बयान आता है तो क्या साफ निकल करके आता है कि वो किसी राजनीतिक पार्टी से जुड़ा हुआ नहीं है। तो अब अंदाजा लगाइए कि क्या शाहीन बाग के नाम पर देश में सिर्फ राजनीति हो रही है, इसे खत्म करने के बजाय इसे बढ़ाया चढ़ाया जा रहा है। इस पूरे घटनाक्रम में आप देश देख सकते हैं कि कौन सफेद झूठ बोल रहा है और कौन सच बोल रहा है। कपिल गुज्जर का ये गोली कांड पिछले दिनों ही शाहीन बाग के धरना स्थल से करीब 200 मीटर की दूरी पर हुआ था, जिसके बाद से उसे दिल्ली पुलिस ने हिरासत में ले लिया था। और कपिल गुज्जर ने जो बयान दिया था उसने भी कहा था कि वो किसी राजनीतिक पार्टी से नहीं है, उसकी घर में शादी थी जिसके बाद से इस रास्ते का वो इस्तेमाल करना चाहता था, लेकिन धरना स्थल पर बैठे लोगों की वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान था। दिमागी रूप से वो इन लोगों से बहुत परेशान था, जिसके बाद से उसने गोली चलाई।
ये पॉइंट सही है और ये भी मुद्दा सही है कि प्रदर्शन करने का जगह और जिस तरीके से लोगों ने जाम किया है ये गलत है, लेकिन इसके नाम पर अगर राजनीति हो रही है तो ये अजीब बात है। दिल्ली के अंदर चुनावी माहौल में जिस तरीके से शाहीन बाग को बीजेपी ने साफ कर दिया है कि वो शाहीन बाग को 8 फरवरी तक इस्तेमाल करेंगे, यानी इस पूरे मुद्दे पर बीजेपी हमेशा से जुड़ी रहेगी, चाहे उसके लिए वो कुछ भी करना पड़े, और प्रधानमंत्री ने इसका साफ संकेत भी दे दिया है। तो शाहीन बाग के मसले पर केजरीवाल से जब एक पत्रकार ने पूछा कि शाहीन बाग पर आप साफ क्यों नहीं बोल रहे हैं, तो केजरीवाल ने कहा कि ये पूरा मसला गृह मंत्रालय के अंडर आता है और गृह मंत्रालय में सबसे ताकतवर है अमित शाह, वो चाहें तो रास्ता एक घंटे में खुलवा सकते हैं। ये सारी बातें अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि ये सारा मसला और यहाँ बैठे मौजूद लोगों को केजरीवाल बिरयानी खिला रहे हैं। तो अब बिरयानी भी इस मसले में घुस गया है कि केजरीवाल ही इन लोगों को बिरयानी खिला रहे हैं। लेकिन क्या है सच, ये सब आपके ऊपर है, आपको तय करना है कि कौन सच बोल रहा है। आप भी सुनिए कपिल गुज्जर के पिता क्या कुछ कह रहे हैं और आप अंदाजा लगाइए कि क्या चल रहा है देश की राजनीति में। विकास तो दूर, अब देश में सिर्फ धर्म के नाम पर ही वोट बटोरने की सियासत हो रही है। केजरीवाल ने हनुमान चालीसा पढ़ के इसकी तस्दीक भी कर दी। लेकिन आप कहीं मत जाइएगा, आप लगातार देखते रहिए next9 bhojpuri, आप बने रहिए हमारे साथ और इस करंट टॉपिक पर आप कमेंट करके जरूर बताइए कि आप क्या सोचते हैं और इससे हम भी आपके साथ जुड़ेंगे आपके कमेंट बॉक्स में और बहुत सारा आगे चर्चा भी करेंगे, लेकिन आप बने रहिए हमारे साथ। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।